अपनी टीम को सीधी चेतावनी दे दी है कि ये काम मत करना ये काम करोगे तो फिर दिक्कत में आ जाओगे और वो ये काम है टीम इंडिया के साथ काली करोश टीम इंडिया के साथ दुर्वे वहार साफ तोर पर कहा दिया है जिस्टेन लेंगर ने अपने टीम के खिलाडियों को कि किसी भी खीमत पर टीम इंडिया के साथ मिसकंड़क्ट मत करना दुर्वे वहार मत करना नहीं तो उनको पुराने किस्से याद है जब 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 ऑस्टेलिया के किसी खिलाडी ने टीम इंडि कि लारी ने उन्हें छोड़ा नहीं है आपको या दोगा मंकी केट कांट एंड्रियो साइमेंट्स वर्सेज हर्बजन सिंग क्या हुआ था उसके बाद पटक दिया था उस्टेलिया को अगले ही मैच में पटक में और उसके बाद हर्बजन सिंग तिरंगा लेते हुए पुरे कि इंडिया को जब भी कोई छेड़ता है तो पर टीम इंडिया उसे छोड़ती है हाल जब आपको याद होगा 2007 के वर्ड कप में टी-20 का वर्ड कप चल रहा था और एंड्रियु फ्रिंटॉफ ने इंग्लियान के खिलाब मैंसा एंड्रियु फ्रिंटॉफ ने युवराज सिंग ने लगातार 6 गेंद उपर 6 चक्के जड़े है ना वो कोई भूल नहीं पाया है युवराज सिंग के घुसे का शिकार स्टॉट ब्रॉड हो गये थे और फिर फ्रिंटॉफ आयते उनको भी पहली गेंद पर चक्का जड़ दिया तो ऐसे कहीं सारे इंसिदेंट्स रह कि आप जो आजकल का क्रिकेट का एक डौड चलना है सब IPL में जातमें एक्ड़ को आप ड़ी होते हैं तो आप खिलाडी थोड़ी सीमा लांग जाते हैं लेकिन उन्हों ने अपने घ्रारे को कह दिया है कि ध्यान रखिएगा सीमा-ए-लांगिया भात-चीठ ठीक है यानि छीटा करशी एक दूसरे पर आप कर सकते हैं यानि छोड़ा आपने जैसे कोई बल्लेबास को बाउंसर मार दिया जिए मिडिया कि वो थोड़ा सा बज गया क्या नहीं खेल पाया आपने याके उसको चेहर दिया यह चीटा करशी करके दूसरी टीमों को एक दिम नीचा दिखा के और इस तरीकी का क्रिकेट खेल कर ही तो आगे बढ़े है इसी तरीकी क्रिकेट यह तो उनके गेम का हिस्सा है लेकिन यह तरह बदलाव कर से आ गया अचानक उन में इसके पीछे की वज़ा आपको क्या लगती है बताईएगा और यह जो जसल लेंगर ने अपने खिलाडियों को चेतार्मी दी है इस पर आपका क्या कॉमेंट यह भी बताईएगा बहुत बहुत शुक्रिया